नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Ayushmann Bhav में। मैं हूं प्रीति सिंह। Ayushmann Bhav में आज बात glaucoma या काला मोतियाबिंद की। ये आंख से जुड़ी एक ऐसी समस्या है जिसका अगर समय रहते इलाज ना करवाया गया तो धीरे-धीरे आंखों की रोशनी कम होने लगती है और ये अंधेपन का कारण भी बन सकती है। अगर भारत में देखा जाए तो glaucoma के मरीजों की संख्या दुनिया भर में सबसे अधिक हो सकती है। नेत्र विशेषज्ञ ये भी अनुमान जता रहे हैं कि glaucoma आंखों की बीमारियों का एक समूह है जिसके कारण अंधापन हो सकता है और इसे ठीक नहीं किया जा सकता है। भारत में इस बीमारी से एक करोड़ बीस लाख लोग पीड़ित हैं लगभग, और नब्बे फीसदी से अधिक मामलों में तो इसका पता भी नहीं चलता। अधिक उम्र, मधुमेह यानी डायबिटीज के रोगी, रिफ्रैक्टिव बीमारी इसके ज्ञात संभावित जोखिम कारक भी हैं और ऐसे लोगों की बढ़ती आबादी के कारण glaucoma देश में एक तेजी से उभरती गैर संचारी ऑकुलर बीमारी बनने वाली है, जबकि यहाँ पहले से ही दुनिया के बीस फीसदी नेत्रहीन व्यक्ति हैं। ऐसे में आइए आज इसे लेकर थोड़ा जागरूक होते हैं, जानते हैं, समझते हैं glaucoma के कारण, लक्षण और इलाज के बारे में। और इस पर बात करने के लिए मेरे साथ दो खास मेहमान आज स्टूडियो में जुड़े हुए हैं। Dr Kirti Singh मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं, जो कि डायरेक्टर हैं Guru Nanak eye centre, Maulana Azad medical college. आपका बहुत बहुत स्वागत है Dr Kirti Singh. इसके अलावा मेरे साथ दूसरी मेहमान जुड़ रही हैं doctor Shikha Gupta, associate professor हैं RP centre for ophthalmic sciences AIIMS. आपका भी बहुत बहुत स्वागत है डॉक्टर शिखा गुप्ता। भारत में जैसे मैंने कहा लगभग चार करोड़ लोग नेत्रहीन हैं या उन्हें दृष्टि से संबंधित समस्या है और इनमें सोलह लाख बच्चों भी शामिल हैं, इसका अनुमान जताया गया है। मोतियाबिंद और इलाज नहीं कराई गई जो रिफ्रैक्टिव बीमारियां हैं, उसके बाद glaucoma भारत में अंधेपन का तीसरा सबसे बड़ा कारण है। glaucoma आंख से जुड़ी एक बीमारी है। इसे काला मोतियाबिंद भी कहा जाता है। ये बीमारी ऑप्टिक नर्व को नुकसान पहुंचा सकती है। ऑप्टिक नर्व वो नर्व है जिसके जरिए ही आंखों से देखी गई जानकारी हमारे मस्तिष्क तक पहुंचती है। आमतौर पर आंख के अंदर असामान्य रूप से बहुत अधिक दबाव के कारण glaucoma होता है, लेकिन हमेशा ऐसा नहीं होता। समय के साथ आंख के अंदर बढ़ा हुआ दबाव ऑप्टिक नर्व के ऊतकों को नष्ट कर सकता है, जिससे नजर कमजोर होने के साथ ही अंधापन भी हो सकता है।
अगर glaucoma की पहचान जल्द ही कर ली जाती है तो आंखों की रोशनी को और अधिक नुकसान से बचाया जा सकता है। glaucoma का सबसे आम प्रकार प्राइमरी ओपन एंगल glaucoma है। इसमें धीरे-धीरे आंख की रोशनी कम होने लगती है। इसके अलावा अन्य कोई स्पष्ट लक्षण glaucoma के नहीं होते। इसलिए जरूरी है कि साल में कम से कम एक बार अपनी आंखों की गहन जांच करवाई जाए। एक्यूट एंगल क्लोजर glaucoma को नैरो एंगल glaucoma के नाम से भी जाना जाता है और ये एक तरह की मेडिकल इमरजेंसी है जिसमें तुरंत डॉक्टर से संपर्क करना जरूरी है। glaucoma को लेकर कई ऐसी सावधानियां हैं जिन्हें बरतना बेहद जरूरी है ताकि आंखों की रोशनी को कम होने से बचाया जा सके। तो glaucoma को लेकर अगर आपके मन में भी कोई सवाल है तो आप हमारे कार्यक्रम का हिस्सा बनिए। हमारे नंबर लगातार टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे हैं, आप कॉल कीजिए। यहाँ स्वास्थ्य विशेषज्ञ मौजूद हैं आपके तमाम सवालों के जवाब देने के लिए। Dr Kirti Singh, हमने मोटे तौर पर glaucoma के बारे में बताने की कोशिश की है। आप थोड़ा सा समझाइए कि glaucoma बाकी और जो आंखों से जुड़ी बीमारियां हैं उनसे किस तरह से अलग है, ये क्या है?
प्रीति जी, glaucoma या काला मोतिया जिसको कहा जाता है, ये अन्य बीमारियों से काफ़ी डिफरेंट है। स्पेशली इनका जो नेम सेक है सफ़ेद मोतिया।
हम्म।
सफ़ेद मोतिया में जो लेंस होता है वो ओपेक हो जाता है, सफ़ेद हो जाता है, उससे दृष्टि कम हो जाती है। जबकि glaucoma में जो नस है पीछे, जो आँख की नस है, ऑप्टिक नर्व, उसमें डैमेज हो जाता है, इससे जो नर्व इम्पल्सेस है वो नहीं पहुंच पाती हैं। और बाकी मोस्ट ऑफ द बीमारियां जैसे आपने बताया कैटरैक्ट या रिफ्रैक्टिव एरर, ये शुरू शुरू में इरिवर्सिबल ब्लाइंडनेस के कारण नहीं होते, रिवर्स हो जाते हैं, वापस हो सकते हैं।
हम्म।
जैसे कैटरैक्ट लेंस डालने से बिल्कुल ठीक हो जाता है, रिफ्रैक्टिव एरर चश्मा टाइम से लगाने से ठीक हो जाता है, पर glaucoma is the cause of irreversible blindness. जितना डैमेज नस को हो जाता है वो सदा के लिए हो जाता है, इसीलिए इसके जल्दी इलाज की ज़रूरत है।
हम्म, हम्म।
दूसरी बीमारी इसमें भिन्न क्या है कि इसके लक्षण खास होते ही नहीं हैं।
अच्छा।
तो इसको हम चोर कहते हैं क्योंकि ये चोरों की तरह आता है और ना मरीज़ को पता चलता है कि मैं आस्ते आस्ते में रोशनी जा रही है, क्योंकि इसकी रोशनी साइड से जाती है शुरू में, सेंट्रल विजन प्रिजर्व रहती है, तो इसको थीफ ऑफ साइट कहा जाता है, इसलिए ये भिन्न है।
अच्छा।
तीसरा, ये साइलेंट पेन नहीं होती है ज़्यादा इसमें।
हम्म।
अक्यूट एंगल क्लोजर glaucoma बहुत रेयर होता है जिसमें पेन होगी, तो it is silent, it is irreversible and ये आहिस्ता आहिस्ता आता है तो पता भी नहीं चलता है।
ठीक है, तो बड़ी बात उन्होंने जिस तरह से डॉक्टर बता रहे हैं कि आहिस्ता आहिस्ता आता है और सबसे गंभीर जो बात इसे लेकर है कि मरीज़ को खुद ही नहीं पता चलता कि वो धीरे धीरे glaucoma का शिकार होता जा रहा है। डॉक्टर शिखा गुप्ता, अभी हमें डॉक्टर ने मोटे तौर पर बताने की कोशिश की है, कारण क्या है, glaucoma क्यों होता है?
glaucoma के बहुत सारे कारण हैं। सबसे आम तौर पे जो हम देखते हैं कि उम्र के साथ, बढ़ती उम्र के साथ आम तौर पे ये हो जाता है। कुछ कुछ ऐसे रिस्क फैक्टर्स हैं, सपोज़ हमारे परिवार में हमारे दादा दादी या किसी और अन्य हमारे रिलेशंस में किसी को काला मोतिया है तो हमें बहुत हाई रिस्क है कि glaucoma हो सकता है। तो ऐसे मरीज़ों को ज़रूर अपने आप को तुरंत प्रस्तुत करना चाहिए अपने नज़दीकी विशेषज्ञ के पास काले मोतिया की जांच कराने के लिए। दूसरे कारण है कुछ हाई रिस्क ग्रुप्स हैं हमारे पास, जैसे कि कोई स्टेरॉइड यूज़ कर रहा है, अगर कोई इनहेलेशनल स्टेरॉइड्स पफ के तौर पे या चमड़ी पे स्टेरॉइड लगाना, या बच्चों को कई बार एलर्जी हो जाती है, वो आंखों में स्टेरॉइड की ड्रॉप्स यूज़ करते हैं।
हम्म।
ऐसे ऐसे का, कारणों में लंबे समय से स्टेरॉइड्स यूज़ करने पे काला मोतिया बन जाना बहुत आम बात है। और क्योंकि जैसे मैडम ने बताया कि ये थीफ है, एक चोर है, तो प्रेशर बढ़ा रहता है, नज़र जाती रहती है, साइड की नज़र जाती रहती है, पेशेंट को पता नहीं चलता। तो ऐसे तौर में अगर कोई मरीज़ सफ़ेद रंग की स्टेरॉइड की ड्रॉप्स आंखों में डाल रहा है या स्टेरॉइड किसी अन्य फॉर्म में उपयोग कर रहा है तो उसको अपने डॉक्टर को ज़रूर दिखाना चाहिए, क्योंकि काले मोतिया बनने का चांस बहुत ज़्यादा हो जाता है। तीसरा जो हम बहुत कॉमनली देखते हैं काले मोतिया का कारण, वो बच्चों में भी हो जाता है। तो आ, कई बार बच्चे बड़े पैदा जब होते हैं तो उनकी आंखों का साइज़ बड़ा होता है, उसको हम बुल्स आई भी बोलते हैं कि आंखों का साइज़ बड़ा होता है। इसके अलावा पानी निकलना आंखों से या आंखें बंद कर लेना लाइट में जाने के बाद, तो वो काले मोतिया के बचपन में लक्षण हैं जो बड़ों में इतना कॉमनली नहीं देखते। तो अगर अभिभावकों को ऐसा लगे कि उनके बच्चों को ऐसा कोई सिम्टम है तो तुरंत डॉक्टर के पास पेश करना ज़रूरी है, क्योंकि जितनी जल्दी बच्चों में सर्जरी की जाए इस चीज़ के लिए, और बड़ों में भी एक बार नज़र चली गई, इरिवर्सिबल जैसे मैडम ने कहा, एक बार नज़र चली गई तो वापस नहीं आएगी। तो जितनी नज़र है उसके रोकथाम के लिए कि नज़र वहीं पे रुक जाए, आप, आपका आगे का जीवन, अगर आप दवाई टाइम से डालें, अपने डॉक्टर से निरंतर संपर्क बना के रखें, तो ऐसा नहीं है कि आपको ये आपकी दृष्टि चली जाएगी, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है।
हम्म। हम्म। ठीक,
इस बीमारी का इलाज है और आपकी नज़र वहीं पे थामी जा सकती है, बशर्ते आप अपने डॉक्टर के साथ निरंतर संपर्क बना के रखें।
बिल्कुल। तो ये सबसे बड़ी बात है कि आंखों की जो जांच है वो समय पर करवाते रहें, ज़रूरी है। पहले कॉलर हमारे साथ जुड़ गई हैं, तरला बेन ने हमें कॉल किया है, गुजरात से हमारे साथ जुड़ी हैं। आपका बहुत बहुत स्वागत है तरला बहन जी, बताइए क्या सवाल है आपका?
हाँ। हाँ हाँ मेरा प्रश्न है ओपन एंगल glaucoma के लिए आँखों को आँखों में डाले जाने वाले ड्रॉप्स सरकारी अस्पतालों के अंदर नहीं है और जनधन मेडिकल स्टोर के अंदर भी नहीं है, ऐसा क्यों?
अच्छा, ठीक है डॉक्टर।
सरला जी,
हाँ।
आंखों में ओपन एंगल glaucoma ने आप आपकी जागरूकता बहुत या आपकी पर जानकारी बहुत अच्छी है, because बहुत कम लोग ये जानते हैं कि ओपन एंगल glaucoma क्या होता है और क्लोज्ड एंगल क्या होता है।
हाँ मेरे हस्बैंड को है ये।
तो जान आप ये ओपन एंगल glaucoma की अक्सर जो दवाई दी जाती है वो हिंदुस्तान में लगभग हर अस्पताल में और हर सिटी में है, उपलब्ध हैं।
हम्म।
आपकी कौन सी दवाई है हमें नहीं मालूम है, बट एक बीटा ब्लॉकर होते हैं, अल्फ़ा एगोनिस्ट होते हैं और प्रोस्टाग्लैंडिन होती हैं। ये हिंदुस्तान में लगभग हर अस्पताल में और हर केमिस्ट के पास उपलब्ध हैं, क्योंकि ये बहुत कॉमनली प्रयोग होती है। एक दवाई ज़रूर है जो काले मोतिये में यूज़ की जाती है, पाइलोकार्पिन, उसका अभी कम आ रही है। बाकी सारी दवाइयों की उपलब्धि तो आप अपने जो भी हॉस्पिटल नज़दीक है वहाँ जाके उनके डॉक्टर से पूछिए ये कहाँ मिलती है। अगर बाय चांस उस हॉस्पिटल में अभी नहीं है तो आसपास के केमिस्ट की दुकानों पे बड़े आराम से मिल जाएंगी। और आपको ये भी बता दूं कि ये दवाई जो हमने नाम लिए हैं, अगर ये बाहर विदेशी देश में जाएंगे, चाहे वो अमेरिका हो चाहे वो यूरोप हो, वहाँ पे बहुत महंगी है। हिंदुस्तान में सरकार के कंट्रोल से जो इनकी रिस्ट्रिक्शन करी गई है कॉस्ट की, और बहुत रीज़नेबल रेट में ये इंडियन सिटीजन्स को उपलब्ध है। वही दवाई बाहर बहुत महंगी है।
ठीक है, तो ये बहुत ज़रूरी जानकारी है जो यहाँ डॉक्टर ने दी है। और जैसा आपने जिक्र किया ओपन एंगल glaucoma और क्लोज्ड एंगल glaucoma की, मैं चाहूँगी थोड़ा सा आप थोड़ा सा और विस्तार से इसके बारे में बता दें।
बहुत ही इम्पोर्टेंट सवाल पूछा है इन्होंने और ये बहुत अच्छा सवाल है, क्योंकि हिंदुस्तानी जो एशियंस है खासकर, और आ, हम इंडियंस भी एशियंस में ही आते हैं, एशियंस और जापानीज़ एंड चाइनीज़, हमारा स्टेचर थोड़ा छोटा होता है, हाइट छोटी होती है बनिस्बत अमेरिकन्स की और यूरोपियंस की। तो हमारे यहाँ हमारी आंखें की साइज़ छोटा होता है, तो नैरो एंगल glaucoma इंडियंस में खासकर बहुत कॉमन है।
हम्म
जितनी भी स्टडीज़ हुई हैं, हॉस्पिटल बेस्ड स्टडीज़ अगर माने तो एक मरीज़ अगर ओपन एंगल glaucoma होता है तो एक एक मरीज़ एंगल क्लोजर का आता है। और एंगल क्लोजर जो बीमारी है, अगेन आप पूछेंगे कैसे पता चलेगा कि एंगल क्लोजर है, क्योंकि दोनों ही साइलेंट होते हैं।
हम्म
पर एंगल क्लोजर अनफॉर्चुनेटली साइलेंट तो होता है, पर उसका प्रेशर बहुत ज़्यादा होता है और वो बहुत जल्दी अंध अंधापन करता है। उसकी how do you how can you diagnose it in time is, आपके टेस्ट होते हैं जिसमें एक टेस्ट है बहुत इंपॉर्टेंट, गोनियोस्कोपी।
हम्म
उसमें हम छोटा सा मिरर आंख पे लगाते हैं और डॉक्टर मिरर लगा के आपको मशीन पे बिठा के चेक करते हैं कि आपका एंगल, जिससे जिसमें से एक्वस एक पदार्थ होता है आई में, जिसके कारण ही प्रेशर बढ़ता है, तो एक्वस का निकास का रास्ता है एंगल, तो वो एंगल खुला हुआ है कि बंद है, वो डॉक्टर गोनियोस्कोपी के अंत के चेक के चेक करने से करते हैं। और ये गोनियोस्कोपी का टेक्निक सब glaucoma स्पेशलिस्ट को सिखाया जाता है, उनको आता है। तो मेरी यही गुजारिश रहेगी आपके इस प्रोग्राम के थ्रू, क्योंकि मैडम ने बहुत अच्छा सवाल पूछा है ये, कि जितने भी glaucoma की स्क्रीनिंग के लिए जाते हैं या glaucoma के फॉलोअप के लिए जाते हैं, आप ये जागरूकता रखिए कि डॉक्टर से पूछना है कि एक तो आप हमारा प्रेशर चेक करें, एक हमारे पर्दे की जांच करें जिसमें फील्ड टेस्टिंग होती है, और एक आप हमें आँख की नस की जांच करते हैं जिसको हम डिस्क इवैल्यूएशन कहते हैं, और चौथा आप गोनियोस्कोपी करिए, मेरे को बताइए कि मेरे को एंगल क्लोजर काला मोतिया एंगल क्लोजर वाला है कि काला मोतिया ओपन एंगल है।
हम्म।
तो मैं अपने स्टूडेंट्स के बोलती हूँ, जैसे चार पहिए के चार पहिए होते हैं, तो glaucoma डायग्नोसिस के लिए भी चार पहिए होते हैं, IOP, pressure, disc evaluation, visual field और gonioscopy.
हम्म।
Last one for deciding कि एंगल क्लोजर है।
ठीक है।
क्यों इम्पॉर्टेंट है? क्योंकि एंगल क्लोजर अगर टाइम से पकड़ा गया और उसकी लेज़र से, एक सिंपल आइरिडोटमी से, it's a five minute procedure, laser machine पे हो जाता है, ऑपरेशन की आवश्यकता नहीं पड़ती।
हम्म।
अगर वो टाइम से हो जाए तो काले मोतिये की जो प्रोग्रेशन है वो रुक जाती है।
उसे बिल्कुल बिल्कुल। आ, अब अगले कॉलर की तरफ रुख करेंगे। एमजेड खान हमारे साथ जुड़े हुए हैं, महाराष्ट्र से इन्होंने हमें कॉल किया है। आ, आपका बहुत बहुत स्वागत है कार्यक्रम में, आप प्रश्न पूछ सकते हैं, बताइए क्या सवाल है आपका। खान साहब, टीवी की आवाज़ कम करके एक बार में सवाल पूछिए अपना, आपकी आवाज़ साफ नहीं आ रही है, बताइए।
हाँ जी।
जी बताइए।
आ, मैं ये बोल रहा था मैं ये कह रहा था कि मुझे ऑलरेडी glaucoma हो चुका है।
जी।
हाँ और ये कि उसका ट्रीटमेंट मेरा कुछ हो नहीं पाया तो होता रहा लेकिन आँख से दिखाई नहीं देता साइड से नहीं दिखाई देता और मैं अक्सर लेफ्ट हैंड पे जाने वालों से मैं टकराता रहता हूँ।
अच्छा अच्छा।
दूसरी बात यह है कि ये मेरी आँख में सफेदी आ गई है और डॉक्टर कहना है कि ये आँख शायद छोटी हो जाए बाद में जाकर के अंदर की तरफ धसे लेकिन अभी तो अंदर की तरफ नहीं जा रही है लेकिन हो गई है सफेद वो।
हम्म ठीक है,
तो इसका कोई ट्रीटमेंट है या नहीं?
ठीक है डॉक्टर।
हाँ जी। खान साहब, आपने बहुत अच्छा सवाल पूछा है। तो हमारी आँखों में हर चीज़ इंटरलिंक्ड है। अगर हमारा आँखों का प्रेशर बढ़ेगा तो ना सिर्फ नस पे असर करता है, ये हमारी जो पुतली है जिसको कॉर्निया हम कहते हैं, जिसको आप सफ़ेदी की बात कर रहे हैं, उस पर भी डायरेक्ट असर पड़ता है। तो अगर लंबे समय तक हमारा प्रेशर बहुत हाई रहा, ऐसा हो सकता है कि आप अपने डॉक्टर से बाद में मिले हो जब काफ़ी हद तक हाई प्रेशर रहने की वजह से डैमेज हो चुका हो, तो उस केस में जब कॉर्निया का प्रेशर की वजह से उसके सेल्स कम होते हैं तो हमारी कॉर्निया में जो क्लैरिटी होती है, ट्रांसपेरेंसी जिसको हम कहते हैं, वो धीरे धीरे कम हो जाती है क्योंकि सेल्स की बढ़ने की शक्ति कम हो जाती है। उस केस में जो सफ़ेदी की आप बात कर रहे हैं वो है। तो फिर भी प्राइमरी ट्रीटमेंट जो है आपकी बीमारी का, वो प्रेशर कम करने का है। कई बार दवाइयाँ एडवांस स्टेजेस में काम नहीं कर पाती है क्योंकि जितना आपका मोतियाबिंद ज़्यादा होगा उतना कम प्रेशर रखने की ज़रूरत है, जिसको हम टारगेट आईओपी कहते हैं। तो अगर कई बार दवाइयाँ डालने के बावजूद भी वो प्रेशर मेंटेन नहीं है, तब आपके डॉक्टर आपको सर्जरी के लिए रिकमेंड करेंगे, जिसमें प्रेशर कम करने के लिए, जिसमें आपका टारगेट आईओपी अचीव हो जाए। और अगर आपका प्रेशर अचीव हो जाए, ठीक हो जाए, तो आपकी पुतली बदली जा सकती है। पर उसके लिए निरंतर आपको सही डॉक्टर के पास जाना, जो स्पेशलिस्ट डॉक्टर्स हैं कॉर्निया के लिए, पुतली के लिए या काले मोतिया के लिए, वो बहुत आवश्यक है और आपका प्रेशर मेंटेन करना बहुत ज़रूरी है। और रही बात आँख के छोटे होने की, तो जब बहुत ज़्यादा प्रेशर बढ़ जाता है, आँखों में देखने की क्षमता नहीं होती और दर्द वगैरह होता है, तो एक ऑटो रिस्पॉन्स होता है हमारे बॉडी का कि कई बार आँख छोटी होने लग जाती है जब उसमें जान नहीं रहती। तो उस केस में ये हम उसको वापस नहीं ला सकते। तो glaucoma के लिए सबसे इम्पॉर्टेंट है, तभी हम कहते हैं 40 वर्ष के बाद, अगर कोई भी 40 वर्ष से ऊपर हो गया है, जैसे आप हर साल अपना बॉडी का चेकअप कराते हैं शुगर के लिए, ब्लड प्रेशर के लिए, वैसे ही glaucoma जो है, काला मोतिया, ये आँखों का प्रेशर है और इसके लिए हर साल आपको स्क्रीनिंग कराना ज़रूरी है, क्योंकि ये साइलेंटली आता है, जब तक आप डॉक्टर के पास नहीं जाएंगे ये बीमारी आपकी पता नहीं चल पाएगी।
जी,
तो सही टाइम पे पकड़ना और फिर उसका इलाज करना सबसे ज़रूरी है।
ठीक है। अब अगले कॉलर अशोक ने हमें कॉल किया है, दिल्ली से हमारे साथ जुड़े हैं। अशोक जी, आपका स्वागत है कार्यक्रम में, प्रश्न आप पूछ सकते हैं, बताइए।
नमस्कार मैम।
नमस्कार, बताइए।
मैम ये पूछना था कि जैसे मैम मेरा तीन सवा तीन नंबर का मैम आई साइड का नंबर है।
जी,
तो इसमें मैम अगर मैं जैसे आप लेजर द्वारा अगर मैम आँखों से चश्मा अगर हटवा दूँ तो आने वाले लाइफ मतलब टाइम में कोई कोई दिक्कत हो सकती है क्या? हाँ।
आप ये कह रहे हैं कि अगर आप चश्मा हटा दें, लेज़र ट्रीटमेंट लें।
जी जी।
जी जी डॉक्टर।
ये काले मोतिये से कुछ तरह लिंक्ड है, पूरा लिंक्ड नहीं है, बट जैसे हमारा जो हम लैसिक सर्जरी करते हैं या लैसिक की बाकी सर्जरीज होती हैं चश्मा हटाने के लिए, नंबर वन चश्मा हटाने से पहले आप एक डॉक्टर से ज़रूर संपर्क में रखिए कि आपका जो कॉर्निया है, आगे का जो सफ़ेद जो बिल्कुल ट्रांसपेरेंट परत होती है उसको कॉर्निया बोलते हैं, तो कॉर्नियल थिकनेस आपकी सही होनी चाहिए ऑपरेशन से पहले।
हाँ, नहीं है जी।
दूसरा बहुत ज़रूरी है कि पर्दा चेक कराएं, वो भी पुतली डायलेट करके पूरा पर्दा चेक कराएं कि पीछे कोई ब्रेक तो नहीं है। ये दोनों चीज़ें और एक दो और टेस्ट होते हैं जो ज़रूरी होते हैं, उसके बाद ही आप ये चश्मा उतार हटाने का ऑपरेशन करवाएं। चश्मा हटाने के ऑपरेशन, कोई भी ऑपरेशन हो, बिना रिस्क के नहीं होता, पर आम तौर पे इस ऑपरेशन में ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन नहीं आती है। बट जब तक, जैसे कि glaucoma की बात हो रही है, जब ये ऑपरेशन होता है चश्मा उतारने का, उसके बाद हम काफ़ी देर तक स्टेरॉयड देते हैं। और जैसे डॉक्टर शिखा ने पहले भी बोला, जो लोग स्टेरॉयड रिस्पॉन्डर्स होते हैं, जो कि नॉर्मल पब्लिक में फाइव टू टेन परसेंट लोग हो सकते हैं, इन डिफरेंट रेसेस अलग अलग हो सकते हैं, तो वो रिस्पॉन्डर्स जो होते हैं उनका प्रेशर बढ़ जाता है। तो वो ज़रूर चेक कराते रहें जब आपने ये सर्जरी करा ली है चश्मा उतारने की, लैसिक की बात करें तो। उसके बाद प्रेशर एक बार ही ज़रूर चेक कराएं, छः हफ्ते बाद और छः महीने बाद। और अगर डॉक्टर कहते हैं कि आपको रिस्क है glaucoma का, तो फिर every one to two years आप चेक कराते रहें, क्योंकि एक बार ही जब कॉर्निया पतला हो जाता है जो लैसिक में होता है, तो प्रेशर की चेकिंग भी हमारी एरोनियस हो जाती है, तो वो रिस्क फैक्टर बढ़ जाता है। अदरवाइज़ सर्जरी is बहुत कॉमन सर्जरी है ये, और नॉर्मली बहुत सेफ सर्जरी है।
ठीक है, तो लेसिक ट्रीटमेंट को लेकर डॉक्टर ने जो आपके मन में बात है वो क्लियर करने की कोशिश की है। इसके अलावा एक और कॉलर है, सूर्यपाल ने हमें कॉल किया है, मध्य प्रदेश से हमारे साथ जुड़े हुए हैं। सूर्यपाल जी, आपका भी स्वागत है, आप प्रश्न पूछिए अपना। सूर्यपाल जी, आप सवाल पूछ सकते हैं।
मैम मेरी एज ट्वेंटी सिक्स है और मेरी आंखों में जलन होती है और आंखें छोटी होती है।
जी।
डॉक्टर से मैंने ट्रीटमेंट करवाया है तो मेरी आंखों का कोई नंबर वगैरह नहीं है, पर फिर भी ऐसा जलन और ऐसा होता है।
ठीक है, क्या वजह हो सकती है डॉक्टर शिखा गुप्ता इसके पीछे?
हाँ जी, सूर्यपाल जी, ये जो आप बता रहे हैं जलन का होना और आंखें छोटी होनी, इसके दो तीन कारण हो सकते हैं। स्पेशली आजकल जो पोल्यूशन हम देखते हैं, प्रदूषण के कारण एलर्जी बहुत ज़्यादा कॉमन है। उसमें आंखें रिएक्ट करती हैं पोल्यूशन को और उसके कारण एलर्जी हो जाती है और उसके कारण हमारी आंसुओं की परत प्रॉपरली नहीं उसको कवर कर पाती, जिसकी वजह से ये सिम्टम्स देखे जाते हैं। और कई बार अंदरूनिक ये हमारी ड्राई आई डिजीज़ हो सकती है, इसकी वजह से ये हो। तो इसके लिए आप आंखें धोना ट्राई कर सकते हैं और तब भी अगर नहीं जा रहा तो और कई बार चश्मे का नंबर भी ये तीसरा कारण है जिसकी वजह से ऐसा हो सकता है। तो अगर आपको लगता है कि बीमारी परसिस्ट कर रही है तो एलर्जी की बहुत ही फ़ायदेमंद दवाइयाँ हैं हमारे पास और दो तीन हफ्ते के कोर्स में आपका ये ठीक हो जाता है। तो आप किसी भी नज़दीकी विशेषज्ञ से मिल सकते हैं और अपना इलाज करा सकते हैं, बिल्कुल संभव है।
ठीक है, Dr Kirti Singh, आप लोगों ने एक बात बोली है कि पता ही नहीं लगता और जो glaucoma है वो अपना शिकार बना लेता है। ऐसे में ऐसे कौन सी बड़ी बातें आप बताना चाहेंगी दर्शकों को ताकि वो जागरूक हों, जिन पर नज़र रखनी चाहिए और वो glaucoma को निमंत्रण दे सकती हैं?
जी, सो, एक तो जैसे हमने बोला क्योंकि हम we are Indians, we are brown pigment races, तो हमारे यहाँ एंगल क्लोजर ज़्यादा कॉमन होता है।
होता है। हम्म।
दूसरा, हमारी जैसे 40-45 इयर्स के बाद एज बढ़ेगी उसके बाद ये रिस्क हो जाता है glaucoma का। So the risk factors are age, doctor Shikha ने बताया फैमिली हिस्ट्री, कोई ब्लड रिलेशन में, सिबलिंग्स में, भाई बहन में, माता पिता में या नाना नानी दादा दादी में किसी को काला मोतिया रहा हो तो वो स्क्रीनिंग ज़रूर करा लें अपना 42-43 के बाद।
हम्म, हम्म।
अगर कोई भी स्टीरॉयड का सेवन करता है, जैसे स्टीरॉयड आँख में खुजली, जैसे अभी सूरजपाल जी ने पूछा कि एलर्जी है उनको, तो एलर्जी में अक्सर क्या होता है, पेशेंट्स किसी भी केमिस्ट के पास चले जाएंगे, डॉक्टर के पास नहीं जाएंगे और केमिस्ट उनको कोई भी दवाई पकड़ा देगा जिसमें यूजुअली स्टेरॉयड होता है, उससे उनकी खुजली एकदम ठीक हो जाएगी और अगली बारी वो बिना केमिस्ट के पास गए वही दवाई का पर, ले, कागज़ ले, वो लेके डब्बा लेके फिर से कहेंगे रिपीट कर दीजिए।
हम्म। हम्म।
तो ये बहुत कॉमन कॉज होता है इचिंग के लिए जो स्टेरॉइड्स लेते हैं उससे काला मोतिया हो जाता है। So misuse of drugs, age, family history, diabetes और जैसे एक और सवाल आया था रिफ्रैक्टिव एरर का, जिनका ऑपरेशन हो चुका है, हाई मायोपिया, ये सारे रिस्क फैक्टर्स होते हैं काले मोतिये के। और क्योंकि ये साइलेंट होता है और ये रिस्क फैक्टर्स जब हैं तो एवरी ईयर एक स्क्रीनिंग ज़रूर करा लेनी चाहिए। और जैसे मैंने कहा स्क्रीनिंग में चारों चीज़ें होनी चाहिए, गोनियोस्कोपी, प्रेशर, फील्ड्स और फंडस डिस्क इवैल्यूएशन, पर्दे की जांच।
बिल्कुल। केदारनाथ जी हमारे साथ कॉल पर जुड़े हुए हैं, हैदराबाद से उन्होंने हमें कॉल किया है। आपका स्वागत है केदारनाथ जी, बताइए क्या सवाल है आपका, पूछिए।
धन्यवाद मैडम, नमस्कार सभी को।
नमस्कार
मैडम। मेरे पिताजी का अभी सेवेंटी टू ईयर्स मैम, बहत्तर साल जो उनको अभी फर्स्ट टाइम टेस्ट किए तो उनका पूरा glaucoma निकला मैम टेस्ट में।
जी।
डॉक्टर साहब बोले एटी परसेंट आँख में गया, राइट हैंड राइट आई में, एंड नाइन्टी परसेंट दूसरा सेकेंड आई में गया। तो कुछ स्टेरॉइड्स दिए मैम एंड कुछ ये आपका जो ड्रॉप्स रहता वो यूज़ कर रहे हैं मैम।
जी
मगर उसमें आँख में जलन है और पाँव फूलता है मैम। फर्स्ट टाइम वो मेडिसिन यूज़ करने के बाद पाँव में मैंने स्वेलिंग आ जाता है मैम। और ये कुछ सर्जरी का कुछ एडवाइस करेंगे मैम? मैं डॉक्टर साहब से जानकारी चाहता हूँ मैम।
ठीक है, ठीक है। डॉक्टर शिखा गुप्ता क्या बताएंगे आप?
Um, सर देखिए, जो आपकी प्रेजेंटेशन है आपके फादर की कि उनको 72 इयर्स में 90% विजन चला गया है, तो इसी के बारे में हम बात कर रहे थे कि this is a very very common presentation. But अगर हम एक जागरूक नागरिक हैं, अपनी सेहत को लेकर जागरूक हैं, अपने पेरेंट्स की सेहत को लेकर जागरूक हैं, तो अगर हम उनकी एनुअल स्क्रीनिंग कराते तो ये ऐसा नहीं होता।
हम्म।
पर जब हमारे पास ये सिचुएशन है तो जो ड्रॉप्स प्रिस्क्राइब की गई हैं, अब आजकल हमारे पास कुछ नई तरह की ड्रॉप्स हैं, कोई भी हम ड्रॉप डालेंगे उसमें प्रिजर्वेटिव्स होते हैं जिससे एलर्जी हो सकती है और कई बार ऐसे रिएक्शन हो सकते हैं। अपने डॉक्टर से एक बार फिर से मिलिए, क्योंकि आजकल हमारे पास प्रिजर्वेटिव फ्री ड्रॉप्स भी हैं जिससे एलर्जी की संभावना कम हो जाती है। पर फिर भी कई मरीज़ों में ये संभावना बनी रह सकती है कि दवाई चेंज करने के बाद या प्रिजर्वेटिव फ्री दवाई देने के बाद भी ये जो एलर्जी है या जो टॉलरेट नहीं कर पा रहे, और ये अगर टॉलरेट नहीं कर पा रहे तो ड्रग ना यूज़ करने का एक बहुत बड़ा कारण हो जाता है, जिससे हम अगर डॉक्टर से ना मिलें तो हमारा काला मोतिया बढ़ सकता है। तो ज़रूरी है कि आप इस सिचुएशन को लेकर कि आपके फादर टॉलरेट नहीं कर पा रहे हैं दवाइयाँ, अपने डॉक्टर से मिलें, आपके डॉक्टर आपको सही एडवाइस देंगे तो दवाइयाँ चेंज करेंगे। दवाई चेंज करने के बाद भी अगर फ़ायदा नहीं हो रहा है, प्रेशर कम नहीं हो रहा है या टॉलरेट नहीं कर पा रहे, तो आपको सर्जरी के लिए एडवाइस करेंगे। पर ज़रूरी है कि आप उनसे ज़रूर मिलें आप इस समय जाकर।
हाँ हाँ।
किसी चीज़ आपने आ, बिल्कुल सही कहा 90 परसेंट एटी परसेंट जैसे डॉक्टर शिखा ने बोला बहुत फ्रीक्वेंट होता है कि मरीज़ हमारा एंड स्टेज glaucoma में आते हैं क्योंकि as we said silent disease है पता ही नहीं चलता।
हम्म।
तो आ, आप अपने जब पिताजी के लिए ड्रॉप्स डालते हैं अक्सर ये मरीज़ ओल्ड होते हैं एक ड्रॉप को खोलना और आँख में डालना आसान नहीं होता।
हम्म।
दवाई खाना आसान होता है आँख में ड्रॉप डालना आसान नहीं होता। तो ये एक टेक्निक उनको सिखाना होगा डॉक्टर से सीख लीजिए या किसी हेल्थ केयर वर्कर से कि लेट के दवाई डालें और जब दवाई डालें तो ये लोअर लिड को ऐसे पॉकेट बना के ऊपर दवाई डालना है। उसके बाद एक टिश्यू या रुमाल रखना है और एक्स्ट्रा दवाई को जो बाहर गिर गई है उसको पोंछना है और आँख को बंद रखना है।
हम्म।
इससे क्या होता है, क्योंकि डॉक्टर शिखा ने से बोला हर दवाई में प्रिजर्वेटिव होता है तो हमारा मकसद है जो ड्रॉप डली है वो आँख के अंदर जाए।
हम्म।
जब हम आँख बंद करेंगे तो वो ड्रॉप गिरेगी नहीं, बाहर अंदर जाएगी और जो फालतू दवाई बाहर गिर जाती है वो स्किन में एलर्जी करती है। तो उसी टाइम उसको पोंछ लें और लेट के दवाई डालें।
हम्म।
और एक इंपॉर्टेंट चीज़ होती है जो नाक और आँख का ये रास्ता होता है बीच में, इसको आप बंद कर लें। इसको हम ये सिंपल दो तीन छोटी ट्रिक्स हैं कि दवाई जो डल रही है जो बहुत ज़रूरी है डालना उसका इफ़ेक्टिव हो और उसके साइड इफ़ेक्ट्स नहीं हो। दूसरा जो मेरे को शायद समझ में आया कह रहे थे कि पैर में सोजिश होती है, कि पलक में सोजिश होती है, समझ नहीं आया क्लियर।
मेरे ख्याल से आंखों में ही सूजन की बात कही।
तो आंखों में तो वो बिल्कुल ठीक बोला डॉक्टर शिखा ने कि वो एलर्जी से हो सकती है और वो प्रिजर्वेटिव से है, तो सही तरीके से दवाई डालें ताकि दवाई का जो इफ़ेक्ट है वो आए और साइड इफ़ेक्ट नहीं आए। और only one drop should go in. But अक्सर क्या होता है, जैसे आप बुज़ुर्ग हैं, सेवेंटी टू ईयर्स ओल्ड के हैं, बहुत मुश्किल है कि एक ही दवाई डालो। अक्सर आप देखेंगे दो से तीन बूंदें डल जाती हैं और वो बाहर गिर जाती हैं।
हम्म।
उसी लिए पहुंचना ज़रूरी है और लेट के डालना और आँख पलक को बंद करना और नाक आँख के रास्ते को बंद करना। अभी लग रहा है कि बहुत मुश्किल है सब कुछ, बट एक बार ही जब पेशेंट सीख जाते हैं वो बड़ी आराम से, बड़ी खुशी से करते हैं, बिकॉज उनको उसके बाद एक हफ्ते दो हफ्ते के बाद आराम और फ़र्क पता चलता है।
आने लगता है। बिल्कुल बिल्कुल। और ये बहुत
और कॉस्ट भी, जैसे एक ड्रॉप की कॉस्ट है लेट्स से पाँच सौ रुपये है, अगर उसकी एक ही ड्रॉप यूज़ हो, होनी चाहिए और तीन चार वेस्ट होती है तो कॉस्टिंग भी डेफिनेटली रिड्यूस हो जाती
हम्म बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। तो ये बहुत अहम बात है जो डॉक्टर ने यहाँ बताई है। अगले कॉलर हमारे साथ प्रियंका जुड़ी हुई हैं, दिल्ली से इन्होंने हमें कॉल किया है। प्रियंका, आपका स्वागत है, बताइए आपका क्या सवाल है, पूछिए।
एक्चुअली मेरी मदर को glaucoma था और अभी मेरे को ड्राई आइज है। क्या ये glaucoma हो सकता है या ये दोनों दो प्रॉब्लम्स हैं?
आप लोगों ने कहा कि कहीं ना कहीं अनुवांशिक भी हो सकता है, अगर मान लीजिए किसी की आंखें कमज़ोर हैं फैमिली में।
है। आपकी एज क्या है और आपकी मदर की एज क्या थी प्रियंका जी?
uh, मेरी एज इस समय फोर्टी है और मेरी मदर एक्सपायर्ड हो गई है, मगर उनका भी ये फोर्टी फाइव फोर्टी सेवन के आसपास ही हुआ था।
राइट right, और एक इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, I am sorry to hear आपकी मदर का स्वर्गवास हो गया, उनकी उम्र जब तक वो जीवित रही उनको ब्लाइंडनेस तो नहीं हुई?
नहीं, ब्लाइंडनेस नहीं थी, उनका ऑपरेशन हो गया था।
So it's important, it is important to know whether the glaucoma caused blindness, because blinding glaucoma has a higher risk.
Hmm
Obviously blinding glaucoma तब भी होता है जब इलाज नहीं हुआ हो, बट एक अग्रेसिव glaucoma होता है, एक दूसरा होता है, अनुवांशिक बिल्कुल होता है। तो आपको चेकअप फोर्टी के बाद वैसे ही हमें कराना चाहिए, क्योंकि आपकी फैमिली हिस्ट्री एक पेरेंट में पॉजिटिव है तो आपको ईयरली स्क्रीनिंग ज़रूर करानी चाहिए। एंड अगर आप सुन रहे हो हमारा कार्यक्रम तो हम बता रहे थे प्रेशर, पर्दे की जांच, फील्ड टेस्ट और गोनियोस्कोपी करानी चाहिए। दूसरा, अगर गॉड फॉरबिड आप डायबिटिक हैं तो मोर फ्रीक्वेंटली करानी चाहिए टेस्ट। स्टेरॉयड का ज़्यादा सेवन नहीं करें। और जो आपकी ड्राइनेस है आइज़ की, ड्राइनेस आजकल हम बहुत कॉमनली देख रहे हैं, स्पेशली लेडीज़ में, and more often in younger people also because of excessive use of computers और मोबाइल फ़ोन्स।
हम्म बिल्कुल। हम्म
तो उसका भी हम मोबाइल फ़ोन के बिना भी नहीं रह सकते, ना कंप्यूटर के बिना। तो वो technique of viewing the computer has to be taught to to the person. Dryness में ब्लिंकिंग ज़्यादा करनी है आपने, कंप्यूटर यूजेज जितना मिनिमल और इफ़ेक्टिव हो करना है। And if anybody is smoking in your environment, that has to be avoided. Dry eyes पर से आपका glaucoma का रिस्क नहीं बनती हैं, बट ड्राई आइज से आपको विजन ब्लरिंग हो सकती है, इसलिए आपको वो डर रहेगा कि ये काला मोतिया तो नहीं हो रहा है।
हम्म
तो चेकअप करा लीजिए, बिकॉज आपकी मदर को glaucoma था, चेकअप करा लीजिए। और ड्राई आइज की ट्रीटमेंट डिफरेंट होती है, थायराइड चेकअप करा लीजिएगा, आपका थायराइड प्रोफाइल ठीक है, और कंप्यूटर यूजेज करा लीजिएगा। Dry eyes per se will not cause glaucoma.
हम्म बिल्कुल।
अगली कॉलर डॉली हमारे साथ जुड़ी हुई हैं। आपका स्वागत है डॉली, सवाल पूछ सकती हैं आप।
नमस्कार मैडम।
नमस्कार, बताइए क्या प्रश्न है आपका?
एक्चुअली मैडम मुझे ना दो महीने से लगातार मेरी आँख ना वो राइट साइड की वो लगातार ब्लिंक करती रहती है। बीच में रुकती है थोड़ी देर और फिर ब्लिंक करने लग जाती है। ये प्रॉब्लम मुझे तीन साल पहले दस पंद्रह दिन के लिए हुआ था। अब ये लगातार मेरे से मतलब हो रहा है इसमें।
ठीक है, ये क्या हो सकता है डॉक्टर शिखा गुप्ता? कई लोगों को कई लोगों के साथ ये दिक्कत होती है जिसे आंख फड़कना कहते हैं, वो उनको लगता है आंख फड़क रही है ठीक हो जाएगी, लेकिन एक कभी-कभी 15-20 दिन तक चलती है फिर रुक जाती है।
हाँ ये क्यों हो रहा है?
ये किसी चीज़ का संकेत है क्या आंखों से जुड़ी बीमारी का?
ये आ, हमारी आंखों का एक इंट्रिंसिक मैकेनिज्म है कि अगर कोई भी लोकल कॉज है, अभी हम ड्राई आइज डिस्कस कर रहे थे या एलर्जी डिस्कस कर रहे हैं, तो जब आँखों आँखों पे आंसुओं की परत ठीक से नहीं है तो ब्लिंक करके हमारी आइज़ का इंट्रिंसिक मैकेनिज्म है कि उसको ठीक करने की कोशिश करें। पर अगर आपको सिवियर ड्राई आइज़ हैं या एलर्जी है जिसका आप ठीक प्रकार से उपचार नहीं ले रहे हैं तो ये कंटिन्यू रह सकता है। तो ये ड्राई आइज़ एलर्जी बहुत कॉमन कॉज है, इसको ब्लेफरोस्पैज्म कहा जाता है। अगर इन सब ठीक करने से भी हमारी ये प्रॉब्लम परसिस्ट करती है तो इसको असेंशियल ब्लेफरोस्पैज्म कहते हैं, जिसको कई बार हमारी नसें कॉन्टिन्यूस फायरिंग करती रहती हैं, तो उसके लिए कई बार हमें इंजेक्शंस का भी प्रयोग करवाना पड़ता है। बोटॉक्स या बॉटुलिनम टॉक्सिन उसको कहा जाता है, जिसका असर तीन से छः महीने के लिए रहता है और आईलिड्स पे लगाया जा सकता है वो इंजेक्शन। तो ग्रेडेड रिस्पॉन्स हम देखते हैं कि डॉक्टर के पास मिलिए, पहले कुछ भी ड्राई आइज़ या एलर्जी है वो ठीक करवाइए, उससे नहीं आराम आता तो इंजेक्शंस का प्रयोग किया जा सकता है। बट सिंस एक ही आँख है और पहले भी हो चुका है तो मोस्ट लाइकली लोकल कॉज होगा, तो घबराने की ज़रूरत नहीं है, पर दिखाना बहुत ज़रूरी है।
बिल्कुल। इसके अलावा जब आप लोगों ने बात की है कंप्यूटर और गैजेट्स की बात की है, डॉक्टर मैं ये समझना चाहूँगी पोल्यूशन की भी बात थी, तो क्या यही फैक्टर्स हैं जो कहीं ना कहीं glaucoma जैसी बीमारियों का कारण भी बन रहे हैं? क्या ये सारे फैक्टर्स भी मिलकर असर डाल सकते हैं? क्यों इतनी बड़ी संख्या में हम भारत में देख रहे हैं कि glaucoma के मरीज आ रहे हैं?
एक्चुअली ये glaucoma के कारण अभी तक तो कोई लिंक मिला नहीं है पोल्यूशन का glaucoma से, बट I health, अगर हम ऑक्यूलर हेल्थ की बात करें या पूरा शारीरिक हेल्थ की बात करें तो पोल्यूशन से बिल्कुल लिंक्ड है।
हम्म।
पोल्यूशन से आपकी एस्थमा भी लिंक्ड है, आपकी कार्डियोवैस्कुलर डिजीज़ भी लिंक्ड हैं, और क्योंकि एस्थमा के लिए स्टेरॉइड्स का यूज़ होगा और कार्डियोवैस्कुलर डिजीज़ के लिए बाकी चीज़ों का यूज़ होगा, उससे ड्रग से glaucoma हो सकता है, but other diabetes again, but ये सारी लाइफस्टाइल डिजीज़ेस हैं कुछ ना कुछ, तो मेटाबॉलिक डिजीज़ जितनी भी हैं, डायबिटीज़, हाइपरटेंशन, कार्डियक लाइफस्टाइल है, पोल्यूशन से हैं और स्मोकिंग से हैं और सेडेंट्री लाइफस्टाइल से हैं एंड स्ट्रेस से हैं, तो वो सब अगर हम कम कर लें तो बहुत ही बढ़िया बात है।
हम्म।
बट जैसे glaucoma की बात करें तो इनसे अभी तक कोई लिंक glaucoma का नहीं है।
बट अगर अक्सर जब हमने बात करी, अक्सर हमारे glaucoma के मरीज़ लिटिल ओल्डर होते हैं, सिक्सटी प्लस होते हैं, उनमें अक्सर अगेन हाइपरटेंशन, डायबिटीज़, आस्थमा, कुछ और बीमारी भी हो रही होती है। और जहाँ तक कि कंप्यूटर की बात है और ड्राइस ड्राइनेस की बात है, glaucoma की सारी दवाइयाँ क्योंकि उसमें प्रेजर्वेटिव होता है, वो अप, हमारी टीयर फिल्म को जो आँख की तरलता के कारण होती हैं उसको इफ़ेक्ट करती हैं, तो dryness after drops of glaucoma is increased.
Hmm.
Dryness doesn't cause glaucoma, but glaucoma की दवाइयों के कारण ड्राइनेस डेफिनेटली हो जाती है। और उन पेशेंट्स में जब कंप्यूटर्स का यूजेज हो तो बर्निंग और प्रॉब्लम ज़्यादा हो सकती है, तो वैसे लिंक हो सकता है।
ठीक है। इसके अलावा हाँ, क्यों बढ़ रहा है?
और ये बढ़ इसलिए रही है, आपने पूछा क्यों बढ़ रही है, एक तो जागरूकता बढ़ गई है, डायग्नोसिस बढ़ गया है, अब पेशेंट्स आ रहे हैं जो कि पहले आते ही नहीं थे।
अच्छा।
दूसरा, because of science progress हमारी एज बढ़ गई है, लॉन्जेविटी बढ़ गई है। पहले 55-60 के बाद सर्वाइवल कम होता था, अब 70, 80, 90 तक सर्वाइवल है।
हम्म।
तो it's a disease of the age, तो एजिंग डिजीज़ है।
अच्छा ठीक है, तो ये तमाम फैक्टर्स हैं जो कहीं ना कहीं कारण हो सकते हैं क्यों इस बीमारी के जो बड़ी संख्या में केसेस हैं वो आते हम देख रहे हैं। नरेंद्र एक कॉलर जुड़ गए हैं हमारे साथ, उत्तर प्रदेश से इन्होंने हमें कॉल किया है। आपका स्वागत है नरेंद्र, बताइए क्या प्रश्न है आपका?
आँख में दर्द होता है और चुभ चुभती है आँख और पानी भी निकलता है आँख से। और मैंने डॉक्टर से कहा था, डॉक्टर के पास गया था तो डॉक्टर ने बताया था कि पुतली सड़ रही है, ऐसा तो कुछ है नहीं जो पुतली सड़ती हो।
ठीक है, आपने एक ही डॉक्टर को दिखाया है। आपकी उम्र क्या है नरेंद्र जी?
हाँ दिखाया मैंने
आपकी उम्र कितनी है?
मेरी उम्र लगभग पचास साल के करीब होगी।
ठीक है, और ये समस्या आपको कितने दिन से है?
ये समस्या मुझको एक साल हो गई लगभग, अभी आठ महीना हुए हैं, साल
ठीक है,
देखने में
भर नहीं हुआ है।
ठीक है, आपको देखने में भी कोई परेशानी आ रही है?
हाँ आठ महीने से परेशानी आ रही है ये, पहले से सही था।
चश्मा लगाते हैं क्या
ठीक है नरेंद्र जी, आप चश्मा लगाते हैं?
नज़दीक का?
चश्मा, हाँ, आप चश्मा लगाते हैं नज़दीक का कोई चश्मा?
हाँ कम दिखता है। हाँ चश्मा भी लगाता हूँ, कुछ फर्क नहीं आता।
ठीक है, ठीक है डॉक्टर, आप क्या बताएंगे?
हाँ जी, तो ये जो हमारी जो हमारी ये थोड़ा फोर्टी टू फिफ्टी इयर्स वाली एज होती है, इस टाइम पे नज़दीकी चश्मा लगता है। तो कई बार नज़र कमज़ोर होती है, हमें पास का कम दिखाई दे रहा होता है, पर हम इसको इग्नोर करते रहते हैं। तो ये एक, ये भी बॉडी का मैकेनिज़्म है रिएक्ट करने का कि आपको जाकर चश्मा लगवाना चाहिए। इससे साफ़ तो दिखेगा ही, इसके अलावा जो भी ब्लरिंग, जो भी रेडनेस हो रही है, बर्निंग हो रही है, वो सब चली जाएगी। इसके अलावा अगर आपने चश्मे का नंबर चेक करा लिया है पर नज़र साफ़ नहीं हो रही है, तो सफ़ेद मोतिया, जिसके बारे में हमने पहले बात की थी, कैटरैक्ट, उसकी भी यही थोड़ा सा एज ऑफ ऑनसेट है कि वो आ रहा है, आपको ब्लर दिख रहा है और सिंस आप जोर लगा रहे हैं देखने के लिए तो आपकी आंखों की मांसपेशियां ओवर रिएक्ट करके इस तरह से पेन कंप्लेन कर सकती हैं।
हम्म,
तो ये एक दूसरा कॉज हो सकता है। इसके अलावा काला मोतिया, जिसमें प्रेशर बढ़ जाता है आँखों का, उसकी वजह से भी आँखें लाल हो सकती हैं, दर्द कर सकती हैं। और उससे और भी सबसे कॉमन एलर्जी और सूखापन, तो अगर कोई भी आपको लग रहा है खुजली साथ में है तो वो एक कारण हो सकता है कि खुजली के कारण वो एलर्जी है आपको और उसकी दवाई डालने से आपका ये लाल लालीपन और ये ठीक हो जाएगा। इसके अलावा बहुत सारे दूसरे कारण हैं जिसकी वजह से लाली हो सकती है, दर्द हो सकता है, जो थोड़ा कम कॉमन देखे जाते हैं, पर वो आपको डॉक्टर, जैसे यूवीआइटिस की प्रॉब्लम होती है, इसमें आंखों में इन्फ्लेमेशन हो जाती है, आंखों में अंदरूनी रिएक्शन होता है, उसके लिए कुछ अलग ड्रॉप्स होती हैं जिसको स्टेरॉइड्स बोला जाता है। इस तरह की अनेकों कारण हो सकते हैं। तो सबसे पहले चश्मे का नंबर अगर आपने दिखा लिया है तो ऑप्टोमेट्रिस्ट के पास जाने की बजाय, जो चश्मा देते हैं उनके पास जाने की बजाय, आप ऑफ्थैल्मोलॉजिस्ट जो कि आई आई स्पेशलिस्ट डॉक्टर्स होते हैं उनको दिखाएंगे तो आपकी कारण पकड़ा जाएगा, उसके अनुरूप आपका इलाज हो पाएगा।
हम्म, बिल्कुल। और अब सवाल अगले कॉलर से, सत्यनारायण ठाकुर हमारे साथ जुड़े हैं पश्चिम बंगाल से, इन्होंने हमें कॉल किया है। सत्यनारायण जी, आपका भी स्वागत है कार्यक्रम में। आप बताइए आपका प्रश्न क्या है?
मैडम मैं चेन्नई में दिखा रहा था, दिखाया हूँ पिछले बार मार्च में, दो एक मार्च को मैं दिखाया था बाईस में।
हम्म, हम्म।
तो वहाँ पर जो है मेरा बायां आँख में मैंने दिखाई कम पड़ता है, धीरे धीरे संकुचित होते जा रहा है।
अच्छा, ठीक है, ठीक है। आप क्या सवाल क्या करना चाहते हैं बताइए, प्रश्न क्या है?
मेरा जो है जो है ना डॉर्जोस्टी और बायोमेट में दवा ले रहा हूँ।
ठीक है,
तो जो है स्टेबल है।
ठीक है सत्यनारायण जी, हम बहुत अच्छे तरीके से आपको नहीं सुन पाए। Dr Kirti Singh, इनको क्या बता कीर्ति जी?
आ, ये सत्यनारायण जी डॉर्जॉक्स टी और बाईमैट ले रहे हैं और इन्होंने दिखाया था और लेफ्ट आई में कम दिख रहा है। ये दोनों ही दवाइयाँ काले मोतिये वाली हैं। जैसे हमने बोला बाईमैट प्रोस्टाग्लैंडिन और डॉर्जॉक्स टी एक बीटा ब्लॉकर और कार्बोनिक इनहिबिटर्स हैं। तो ये दोनों तीन दवाइयाँ एक्चुअली दो दवाइयाँ का मिश्रण है एक दवाई में और दूसरी में अलग है। तो जैसे हमने बात कर सत्यनारायण जी, काला मोतिया की दवाइयों या ऑपरेशन के सेवन से रोशनी कभी वापस नहीं आती है। जो चली गई वो कभी वापस नहीं आती है, जो बची हुई है, जो रह गई है वो ठहर जाती है। तो अगर आप उम्मीद करें कि वापस आएगी वो नहीं हो पाएगा, पर जो है रिमेनिंग है वो बिल्कुल रहेगी। तो दवाई का आप रेगुलरली इस्तेमाल करिए और जैसे हमने पहले बताया कि एक ड्रॉप ही डालिए, लेट के डालिए, आराम से आंख बंद करिए उसके बाद पाँच मिनट, और दवाई को बीच में भूलिएगा मत। अक्सर क्या होता है, अगर हम दवाई बहुत लंबे समय से इस्तेमाल कर रहे होते हैं।
बहुत कॉमन है कि हम भूल जाते हैं कि सुबह डाली थी, शाम को डालनी थी, तो इसका टाइम सेट कर लीजिए। हम अपने मरीज़ को अक्सर बोलते हैं, जैसे सुबह की चाय आपकी निर्धारित है सात आठ बजे पीनी है, शाम की चाय आपने छः सात बजे पीनी है, तो आप ड्रग्स को यूज़ करिए कि मेरे को सुबह की चाय शाम की चाय के लिए, जैसे डॉर्जॉक्स टी है आपको वैसे डाल सकते हैं, और बायोमैट रात को खाना खाने के बाद सोने से पहले डालनी होती है अक्सर, तो वो टाइमिंग फिक्स कर लीजिए ताकि आप भूलें ना। और दूसरा क्या होता है, जैसे हमारे मरीज़ों में होता है, आप में हो सकता है नहीं हो, कि आफ्टर फ्यू इयर्स और फ्यू मंथ्स मरीज़ों को ये लगता है कि हमारे को दवाई से कोई लाभ तो हुआ नहीं, नुकसान हो रहा है, पानी आ रहा है, लाली हो रही है, प्लस दवाई का कॉस्टिंग भी है, मेरे को रोशनी तो बढ़ी नहीं, तो अक्सर मरीज़ दवाई डालना बंद कर देते हैं।
हम्म।
ये मत करिएगा कभी भी, क्योंकि हम बार-बार यही दोहरा रहे हैं और इसी का इम्पोर्टेंस है कि दवाई से रोशनी वापस नहीं आएगी, रुक जाएगी जितनी बची हुई है। जैसे ही प्रेशर कंट्रोल रहेगा रोशनी रुक जाएगी। तो दवाई बंद मत करिएगा, चाहे उससे बेनिफिट आपको महसूस ना हो रहा हो, पर वो बाकी चीज़ों को रो-, आपकी रोशनी को रोक के रखी हुई है।
ठीक है। डॉक्टर शिखा गुप्ता, किसी भी जब बीमारी की बात होती है तो खान पान और व्यायाम दो चीज़ों की बात ज़रूर होती है। अब अगर हम glaucoma की बात कर रहे हैं या आंखों से जुड़ी और जो समस्याएं हैं, आंखों की का व्यायाम भी कितना ज़रूरी है और खान पान इसमें कितनी बड़ी भूमिका निभाता है?
जैसे कि आपसे डिस्कस हुआ है कि काला मोतिया भी एक लाइफस्टाइल डिजीज़ है, उसका इसलिए से इंसिडेंस बढ़ रहा है कि हमारे खान पान में जो वेस्टर्नाइज चेंजेस आ रहे हैं, जो हम अपना आ, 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 मैदा से बने हुए चीज़ें या तेल से फ्राइड चीज़ें, ये सब खाना प्रेफर करते हैं, उसका कहीं ना कहीं रोल है कि हमें डायबिटीज़ हो रहा है, because it is also a kind of lifestyle disease, a metabolic disease. तो खान पान अच्छा रखना, पौष्टिक खाना खाना आँखों के लिए बहुत ज़रूरी है और पालक वगैरह अच्छे विटामिन्स का सेवन करना, खाने के जो हमारा जो डेली का खाना है, ऐसा नहीं है कि हमें कुछ एग्जॉटिक खरीद के खाना है, जो हमारे देसी खाने में ऑलरेडी हमारे पास उपलब्ध हैं, गाजर है, स्पिनच है, ऑरेंजेस हैं, इन सब में बहुत अच्छी मात्रा में पौष्टिक आहार तत्व पाए जाते हैं जो हमारी आँखों को बैलेंस रखने में और तंदुरुस्त रखने में बहुत काफ़ी फ़ायदा देते हैं। तो उसको तो कभी नहीं भूलना। बाकी स्मोकिंग, अल्कोहल, ये सब चीज़ें हमारी आँखों को बुरी तरह से प्रभाव करती है। स्मोकिंग से हमारी जैसे नसों की नाड़ियाँ हैं वो भी प्रभावित हो जाती हैं, उसको वैसो कंस्ट्रक्शन कहा जाता है, जिससे कि प्रेशर के अलावा बहुत सारे रीजंस हैं जिससे काला मोतिया या आंखों पे दबाव बन सकता है, नस हमारी सिकुड़ सकती है। उसमें से एक कारण ये भी है कि हाई ब्लड प्रेशर या आंखों पे दबाव बनना स्मोकिंग के कारण, इनके कारण भी हमारी नज़र जा सकती है। तो ये बहुत ज़रूरी है।
हम्म।
आंखों का व्यायाम स्ट्रेस कम करने के लिए, बॉडी का व्यायाम स्ट्रेस फ्री रखने के लिए बहुत ज़रूरी है और इससे आप ज़रूरी ही हमारा काला मोतिया का इंसिडेंस कम होता है। एम्स से हमारी स्टडीज़ भी हैं कि मेडिटेशन या ध्यान या प्राणायाम की प्रक्रिया जो है वो आंखों का प्रेशर कम करने के लिए स्ट्रेस कम करती है, बॉडी में कॉर्टिसोल लेवल कम करती है, जिसकी वजह से प्रेशर कम होने में बहुत डायरेक्ट इफ़ेक्ट इसका आता है। और इसके अलावा आँखों की कुछ एक्सरसाइजेज़ हम बताते हैं। कई बार हमारा जो कंप्यूटर पे देखने का काम है या स्क्रीन पे ज़्यादा देखने का काम है, मोबाइल फ़ोन का जो काम है, उसके लिए हमारी जो पास के देखने की मांसपेशियां हैं वो ओवर यूज़ हो जाती हैं। उनको सपुष्ट बनाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हम कन्वर्जेंस एक्सरसाइजेज या पेंसिल पुशअप्स जो बोलते हैं, पास की चीज़ पे नज़र टिका के रखना, पाँच मिनट तक उस पर रखना, वो बहुत ज़रूरी है और इस चीज़ के लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो अपने शरीर के साथ अपनी आँखों का ध्यान रखना बहुत बहुत आवश्यक है और ये हम सबके हाथ में है, हमें डॉक्टर की भी ज़रूरत नहीं है इसके लिए।
बिल्कुल ठीक है डॉक्टर, इसके अलावा मैं ये समझना चाहूँगी आजकल जो कॉस्मेटिक्स का इस्तेमाल है वो बहुत ज़्यादा है, क्वालिटी कैसी है कैसी नहीं है, इस बात का भी ध्यान, ठीक है जिनको पता है वो करते हैं, लेकिन बहुत से ग्रामीण इलाके या उतने पढ़े लिखे लोग नहीं हैं तो जो भी मिला उसको लगा लिया आंखों पे, ये सारी चीज़ें हम देख रहे हैं।
हम्म, हम्म।
तमाम एक्सटेंशंस हैं, लैशेज़ एक्सटेंशंस की बात करें और प्रोडक्ट्स की बात करें, क्या इन सब चीज़ों को लेकर भी सावधानियां बरतना ज़रूरी है?
बिल्कुल बरतनी चाहिए। आज हम बात कर रहे हैं ऑकुलर हेल्थ की, तो ये बहुत ज़रूरी है और स्पेशली कॉस्मेटिक्स, क्योंकि जो आँख का स्किन होता है, अगर आप सब लोग अपना आँख को छू के देखेंगे, आँख का स्किन बहुत मुलायम होता है, बहुत सॉफ्ट होता है, तो इससे अब्जॉर्प्शन बहुत फास्ट हो जाती है।
हम्म।
और जो भी हम eyeliner, cosmetics, eye eyebrow pencil या मास्करा कुछ भी लगाते हैं आइज़ के ऊपर या आइज़ के आसपास लगाते हैं, उसकी अब्जॉर्प्शन होती है। काजल का इस्तेमाल जैसे करते हैं, काजल तो आँख के अंदर बिल्कुल जाता है। और जैसे हम बात अभी बार बार ड्राइनेस की बात हो रही है कि आँखों में जलन होना, लाली होना, बर्निंग होना, ये कॉमन होता है और ये सब टीयर फिल्म को इफ़ेक्ट करती हैं। तो काजल का इस्तेमाल तो आँख के अंदर कोशिश करिए जितना कम कर सके अच्छा है। इससे एक और बात हम कहना चाहेंगे कि अक्सर होता है जैसे बच्चा पैदा होता है तो माँ उसके आँख में काजल लगाती है कि नज़र ना नज़र ना लगे उसको, तो ये बहुत कॉमन प्रथा थी पहले ट्रकोमा होने की।
हम्म।
अब बहुत अच्छा है कि अब हिंदुस्तान में ट्रकोमा लगभग ख़त्म हो गया है, क्योंकि सरकार ने बहुत कॉन्सेंट्रेटेड प्रोग्राम किया है ट्रकोमा इराडिकेशन का। पर फिर भी आप आँख से जो काजल लगाते हैं, एक बच्चे की आँख में दूसरे बच्चे की आँख में इन्फेक्शन फैल जाती है। तो बच्चों की आँख में तो बिल्कुल भी काजल नहीं लगाना है। बड़े अगर कॉस्मेटिक्स का इस्तेमाल करते हैं तो मिनिमम यूज़ करना चाहिए आँख के अंदर, और जब यूज़ करके उसको वॉश आउट कर देना चाहिए, शाम को बिल्कुल निकाल देना चाहिए। और ख़ासकर अगर आप कॉन्टैक्ट लेंस का इस्तेमाल कर रहे हो विद कॉस्मेटिक्स, जो बहुत सी लड़कियाँ करती हैं, तो वो अलग तरीका होता है लगाने का। जो जब कॉन्टैक्ट लेंस के लिए आप जाएंगे तो आप अपने कॉन्टैक्ट लेंस स्पेशलिस्ट से पूछ लेना कि कैसे लगाते हैं कॉस्मेटिक्स लेंस के ऊपर।
हम्म।
और लास्ट रिगार्डिंग glaucoma, अगेन अगर आप glaucoma की ड्रग्स का सेवन कर रहे हैं तो काजल नहीं लगाइए, आँख के बाहर चीज़ फिर भी लगा सकते हैं, अंदर नहीं। और एक इसी से मैं बात आपसे एक बारी बस ज़ाहिर कहना चाहूँगी कि होली आने वाली है।
ठीक। हम्म। बिल्कुल।
होली में रंगों में बहुत सारी नेगेटिव चीज़ें होती हैं, एलुमिनियम के पार्टिकल्स होते हैं, बहुत चीज़ें मिली होती हैं। कोशिश करिए होली खेलना अच्छी बात है, पानी से खेलिए, रंग से खेलिए, गुब्बारे मत मारिए किसी को, क्योंकि गुब्बारे से चोट लग सकती है।
हम्म।
और ये जो गुलाल होते हैं, बिल्कुल सिंपल गुलाल लगाइए। हम तो अपने घर में हमेशा जब खेलते हैं तो वो चंदन लगाते हैं या वो पत्तों का मिक्स करके लगाते हैं, ताकि हम बाहर की चीज़ ज़्यादा इस्तेमाल ना करें। आँख के आसपास तो बिल्कुल भी मत डालिए।
हम्म, बिल्कुल, ये बहुत ज़रूरी है। दो और कॉलर भी हमारे साथ जुड़ गए हैं। हमें पप्पू ने कॉल किया उत्तर प्रदेश से और नारायण सिंह नेगी हिमाचल से हमारे साथ जुड़े हुए हैं। आप दोनों का बहुत बहुत स्वागत है कार्यक्रम में। पप्पू जी, पहले आप अपना सवाल पूछिए, बताइए।
मैं
जी, टीवी की आवाज़ बंद कर दीजिए और एक बार में प्रश्न पूछिए अपना।
मैम मैं अच्छा जी, मैं ये कह रहा हूँ जी, मेरी एक आँख से कम दिखता, मतलब थोड़ा धुंधला दिखे है, जैसे कुछ लिख रहा हूँ तो लिख के फिर बाहर को निकलूंगा तो मुझे बड़ा अजीब सा दिखे है जी।
अच्छा, आपने किसी डॉक्टर को दिखाया है? आ,
नहीं, मैंने डॉक्टर को तो नहीं दिखाया अभी।
अच्छा, ये कब से हो रही है समस्या आपको?
ये मुझे जी काफ़ी दिन हो गए, मतलब साल भर से ज़्यादा हो गए जी।
ठीक है, और उम्र बता दीजिए एक बार अपनी।
मेरी उम्र है जी चालीस की।
चालीस, ठीक है।
हाँ जी सर। हाँ जी।
सुनिए डॉक्टर आपको क्या बता रहे हैं। डॉक्टर।
सो, पप्पू जी, ये बहुत कॉमन uh, रीज़न होता है। कई बार uh, सफ़ेद मोतिया जब बनता है, जिसको पोस्टीरियर सब कैप्सुलर कैटरेक्ट कहा जाता है, कि धूप में जाके आपका प्यूपल कंस्ट्रक्ट करता है और आपको धुंधला ज़्यादा दिखाई देता है। तो ये एज भी ऐसी है और दूसरा चश्मे का नंबर जैसे हमने पहले भी डिस्कस किया, तो पर डॉक्टर से मिलना बहुत ज़रूरी है और इसके अलावा अन्य कारण भी हो सकते हैं। पर बिल्कुल ठीक होती हैं आंखों की बीमारियां, बहुत अच्छे इलाज हैं। कैटरेक्ट का भी आजकल बहुत ज़्यादा अच्छा इलाज है। छोटे से चीरा लगाकर हम अल्ट्रासोनिक तरीके से अंदर ही अंदर लेंस को घोलकर उसमें नया इंट्राऑक्यूलर लेंस जो कि आपको बिल्कुल बच्चे जितनी अच्छी नज़र दे सकता है, ऐसा कर सकता है। घबराने की ज़रूरत नहीं है, अपने डॉक्टर से मिलने से पहले ज़रूर मिलिए। अगर वो आपको सर्जरी के लिए सलाह देते हैं तो ज़रूर करवाइए और आपको बेहतर ही लगेगा, और लेकिन मिलना बहुत ज़रूरी है, सही सही सुझाव पाना बहुत ज़रूरी है।
ठीक है, और नारायण सिंह नेगी हमारे साथ दूसरे कॉलर हैं। नारायण जी, आप अपना सवाल पूछ सकते हैं, बताइए।
मैडम नारायण नहीं नागेंद्र सिंह नेगी बोल रहा हूँ सरका घाट मंडी से जी।
नागेन जी? जी जी, ठीक है नागेन जी, बताइए अपना सवाल।
हिमाचल से जी। मैडम नमस्कार डॉक्टर साहब मेरी समस्या ये है कि हम ऊपर लाहौल स्पीति के बर्फीले पहाड़ों में मोबाइल टावर का काम करने जाते थे जी। तो वो वहाँ पर बर्फ होने की वजह से वहाँ पर हमें काला चश्मा लगाना पड़ता था लगातार जी।
हम्म
तो अब उसकी उसको अगर यहाँ पर नीचे जब अपने घर आते हैं नीचे सरकार घाट में हमारे यहाँ पर तो मध्य हिमाचल जो पड़ा तो यहाँ पर भी मुझे साल भर धूप में मोबाइल पर रात को कंप्यूटर पे काम करती बार हर वक्त जो है काला चश्मा लगाना पड़ता है, अन्यथा आंखें लाल हो जाती हैं या धूप में तो आंखों से पानी आना पड़ता है, आना शुरू हो जाता है, जिसकी वजह से मैं दूसरा चश्मा नहीं लगा सकता।
हम्म हम्म
पचास से ऊपर उम्र हो गई है तो वो जो व्हाइट चश्मा जो नजर का है, तो ये क्या जिंदगी भर मुझे ये काला चश्मा लगाना पड़ेगा।
ठीक
और इसके लिए मुझे जो दवाई लिखी थी वो सिप्रोफ्लॉक्सिन एंड डेक्सामेथासोन, तो ये ये मैं आंखों में डालता हूँ, ये मुझे कोई दवाई का सुझाव दिया जाए ताकि ये जो आंखों की लालगी और रड़क जो है और ये काला चश्मा धूप का रेनबो का रेबन का है हालांकि उस वो छूट जाए जी।
ठीक है, ठीक है नागेन जी, ठीक है नागेन जी, डॉक्टर।
जी जी।
नेगी जी, जो हमें समझ में आया कि आप मंडी में रहते हैं और आपने जब पहले गए थे मोबाइल टावर लगाने स्नो के लिए आपने काला चश्मा लगाया, वो बिल्कुल ठीक है क्योंकि स्नो ब्लाइंडनेस प्रिवेंट करने के लिए हम वो प्रोटेक्टिव आईवेयर देते हैं ताकि उसमें जो स्नो से ब्लाइंडनेस होती है, अल्ट्रावायलेट रेडिएशन से, रिफ्लेक्शन से, वो नहीं हो। पर उसके बाद आपने कहा वापस अपने घर मंडी आ गए और अभी भी आपको काला चश्मा लगाने की आवश्यकता पड़ रही है। दूसरी चीज़ हमें समझ में आई, आपने सिप्रोफ्लॉक्सासिन और डेक्सामेथासोन की दवाई का सेवन काफ़ी दिनों से कर रहे हैं। अगर आप लाइन पे बने हुए हैं तो आप कितने महीने से ये दवाई का सेवन कर रहे हैं? नेगी जी, शायद इनकी लाइन कट गई हो, पर अगर आप सुन रहे हैं सर तो यही बात हो रही थी, डेक्सामेथासोन एक स्टेरॉयड होती है, तो स्टेरॉयड का सेवन नहीं करना चाहिए क्योंकि स्टेरॉयड आंख में बहुत सारे नुकसान कर देती है।
जी जी ठीक है, एक बार हम पूछ लेते हैं आपने, क्योंकि ये बहुत बड़ी बात बता रहे हैं।
जी।
नेगी जी, अगर आप सुन पा रहे हैं तो बताइए, आप जो दवाई का इस्तेमाल है वो कब से कर रहे हैं? ठीक है, आप बताइए,
तो आ, बिल्कुल ये आ, क्योंकि ये दवाई का सेवन अक्सर करते रहते हैं, एक बार दवाई दी गई तो वो केमिस्ट से ही मैं आपको पहले कह रही थी, वो लगातार चलती रहती है।
दोबारा ले लेते हैं।
तो एक तो वो सिप्रोफ्लॉक्सासिन डेक्सामेथासोन का कॉम्बिनेशन आप बंद कर दीजिए आज से ही, अभी से ही। और जो भी आपके नज़दीकी अस्पताल है वहाँ जाके कॉर्निया चेक कराइए। कॉर्निया में अगर आप कह रहे हो धूप में भी आपको काला चश्मा लगाने की आवश्यकता पड़ती है, एक तो कॉर्निया चेक कराइए, दूसरा सफ़ेद मोतिया चेक कराइए कि अगेन पीछे आपका पोस्टीरियर सब कैप्सुलर कैटरेक्ट ना बन रहा हो जो धूप में आपको कम नज़र दिखाता है, और इसलिए वो हम थोड़ा फोटोक्रोमेटिक ग्लासेस देते हों कि धूप में आपका प्यूपल डायलेटेड रहे। तो कैटरेक्ट और कॉर्निया चेक कराइए और सिप्रोफ्लॉक्सासिन डेक्सामेथासोन कॉम्बिनेशन प्लीज़ डालना आज से ही बंद कर दीजिए।
बिल्कुल, तो ये जो ज़रूरी सलाह है वो डॉक्टर ने आपको दी है, इन बातों का ख्याल ज़रूर रखिए। आखिर में डॉक्टर शिखा गुप्ता, आप कुछ कहना चाहेंगी?
इसमें मैं ये ऐड करना चाहती हूँ कि कई बार नखूना बन जाता है जो पहाड़ों पे लोग रहते हैं, जिसकी वजह से आँखों में रेडनेस और परसिस्टेंट थोड़ी इंटॉलरेंस रह सकती है, तो उसका उसका सिप्लॉक्स डी से बहुत अच्छा इफेक्ट आता है और पेशेंट्स को लगता है कि दवाई बहुत अच्छी है, तो उसका भी ज़रूर चेक करवाइए। और आजकल फोटोक्रोमेटिक ग्लासेस आते हैं, तो आपको अगर चश्मे का नंबर है तो आप ज़रूर पहनिए वो चश्मे का नंबर, और अपने ऑप्टोमेट्रिस्ट से कहिए जो चश्मा बनाता है कि उसमें काली फिल्म लगा दे जो धूप में जाके काली हो जाए। तो आप गॉगल्स और चश्मे का नंबर दोनों इकट्ठे इस्तेमाल कर सकते हैं। नखूना अगर आपको हो गया है तो उसका ऑपरेशन किया जा सकता है, जिससे आपको जो प्रॉब्लम हो रही है धूप में वो ठीक हो, हो सकती है। और ऐसी कोई समस्या नहीं है आंखों की जिसका इलाज अच्छा ना हो। आजकल बहुत एडवांस तरीके हैं हमारे पास, पर ज़रूरी ये है कि हम उन पर ध्यान दें, अपने डॉक्टर से मिलें। और मंडी में तो बहुत अच्छे आई नेत्र विशेषज्ञ हैं जिनको हम जानते भी हैं, तो आप ज़रूर उनसे संपर्क साधिए और हर चीज़ का इलाज है।
बिल्कुल बिल्कुल। डॉक्टर, आखिर में आपकी क्या सलाह रहेगी?
आखिर में एक हमारे हम यहाँ पे गुरु नानक आई सेंटर में जो सरकारी अस्पताल है वहाँ पे एक मेडिकल कॉलेज है, मुलानंद मेडिकल कॉलेज। तो हम हर साल glaucoma वीक आने वाला है, हर साल बच्चों से एक नाटक करवाते हैं।
हम्म हम्म।
तो एक दो चीज़ उन्होंने बहुत इम्पोर्टेंट कही जो कि आपसे मैं शेयर करना चाहती हूँ।
बिल्कुल।
जैसे कि दवाई का सेवन लोग बंद कर देते हैं कि constant medication is not easy. तो एक बच्चे ने यही कहा कि अम्मा अगर आपकी आपके पास पाँच सौ रुपये हों और आपसे किसी ने दो सौ रुपये छीन लिए हों तो आप क्या करोगे? तो कहती मैं बाकी तीन सौ बचा के रखूँगी। तो उसने कहा जो तीन सौ बचे हुए हैं उसी को बचा के रखना और ये गम नहीं करना कि पाँच सौ थे अब तीन सौ रह गए हैं।
हम्म बिल्कुल।
तो जो भी आपके पास रिमेनिंग विजन है वो बहुत है, वो काफ़ी है रोज़ के काम के लिए और बाकी काम के लिए, उसको प्रिजर्व करें और प्रिवेंशन अगर हो सके तो बेस्ट है। उसी के लिए हम बार बार यही कहेंगे कि गोनियोस्कोपी, पेरीमेट्री, विजुअल फील्ड, जो पेरीमेट्री है पर्दे की जांच, नस की जांच और प्रेशर, अगर ये चारों चीज़ें आप बोलेंगे अपने जो भी डॉक्टर को दिखाने, जब दिखाने जाते हैं कि डॉक्टर साहब ये मेरी चारों चीज़ें करके मेरे को बताओ किस तरीके का मोतिया है, और कई बार ऐसे हमें लगता है कि जो भी चश्मा देने वाला है वो ही डॉक्टर है।
हम्म।
आप ऑफ्थल्मोलॉजिस्ट के पास जाओ और खाली ये नहीं कि जो चश्मे देने वाले बैठे हुए हैं उन्हीं के पास आप जाके अपनी चेकअप करा लीजिए।
हम्म। बिल्कुल, तो इन बातों का ध्यान ज़रूर रखना है और prevention is better than cure, जैसे डॉक्टर ने भी कहा है, प्रिवेंशन के लिए जांच सबसे ज़्यादा ज़रूरी है और इस पर ध्यान देना, खासकर 40 की उम्र के बाद जैसा डॉक्टर ने बताया है, इस पर ध्यान देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
तो प्रिवेंट करिए। जी।
इसी के साथ Ayushmann Bhav का जो समय है वो यहीं पूरा हो गया है। Dr Kirti Singh आपका, डॉक्टर शिखा गुप्ता, आप दोनों मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया Ayushmann Bhav में मेरे साथ जुड़ने के लिए। तो आज जो ज़रूरी सलाह और सुझाव दिए गए हैं उन पर आप ध्यान दीजिए और रहिए बिल्कुल स्वस्थ, अपनी आंखों को भी रखिए बिल्कुल स्वस्थ। आप इस कार्यक्रम को यूट्यूब पर भी देख सकते हैं और अपनी सलाह, सुझाव और प्रतिक्रिया हमारे साथ साझा कर सकते हैं। अपना अच्छे से ख्याल रखिए और मुझे दीजिए इजाज़त। नमस्कार।